तो अभी कुछे दिन पहले मैं fluid art कर रही थी और इसको करते टाइम मैंने एक नई चीज़ सीखी तो सोचा आपके साथ भी शेयर कर दूँ जब भी आप fluid art करते हो तो आपके हाथ और table वग्यारा भी अक्सर गंदी हो जाती है तो मेरी table पे भी थोड़ा सा color गिर गया तो मैंने मैं सोचा फटा-फट से इसको पोच देती है इसका कोई फाइदा नहीं हुआ बलकि जो blue pigment था वो table के उपर रह गया तो आप देखिए जब यह अच्छे से dry हो गया उसके बाद मैंने इसको हलका से scratch करते हुए निकाला यह बहुत ही easily peel off हो गया और जहां मैंने तुरंत प्राय होने के बाद निकाला वह पता भी नहीं चल रहा है कि कहां पर कलर गिरा था और कहां मैंने उसको साफ किया है